नमस्कार, पब्लिकेशन न्यूस बूलेटन में आपका स्वागत है रुख करते हैं सहारनपूर की तरफ सहारनपूर में हमारे बीरो चीफ विरिंदर चौदरी और हमारे सम्वादाता हेमन तरोडा ने देवबन के शुगर मिल के वाइस शेर्मेन दीनानाक मिश्रा और अनिल त्यागी जी से की खास बातचीत लॉकडाउन के दौरान कैसे कर रही है शुगर मिल काम आएए देखते हैं अभी हम देवबन तिर्वेणी शुगर मिल के उस भाग में पहुचे हैं जा गन्ने से रिलेटेड जितनी भी इंक्वाइरी है यहां पर आता है वहां की हमारे बीच में उपस्ते हैं अनिल त्यागी जी और इनसे में जानना चाहूं का कि जो गन्ना आ रहा है फिलाल वर्त अभी जेके के आp क्य réalité है कि आपको हम लोग जन दो आ एकस पूरिक आहा है क्या पतिता हैं और उस तो हो गन्ने का जो आख है पहले जो जितना टो निकलता है आपका अलिकवीड उन स से जो चीनी बनती है और वह चीनी के अकोर्डिंग जो बाहर मॉर्किट में जाकर जो amount गन्ने के किसानों के खाते में आनी थी उसका अभी क्या चल रहा है amount से related जो भी चिन्नी हम शुगर मिल के अंदर produce करते हैं उस चिन्नी का एक प्रक्रिया है कि जितना हमारा 24 hour का production होता है उसे हम संबंदित bank को pledge करते हैं और bank जो है हमें उसका 85% payment कर देता है हमारे खातें बेज़ देता है जैसे हमारे पास हो 15 दिन का पैसा इखटा होता है तो हम उसी के अनुसार हम advice generate कर गए कास कारोगे खातें पैसा बेज़ देते हैं अभी हमारी चिन्नी मिल द्वारा 25 फरवरी तक का बुगतान आज 25 तरिता बुगतान संबंदि समीतियों में सभी में चेक पहुंच जाएंगे और DCO साब ने मुझे आज ही अवगत कराया है कि DM साब से बात हो चुकी है कि कास कारोगे गन्ने का बुगतान बैंक में जमा होने के लिए इस पेसली बैंक खोल ले जाएंगे कि only check deposit करने के लिए पबलिक के लिए नहीं कि जिससे के कास कारोगे खाते में पैसा पहुंच जाएं तो मेरे बीच अभी हमारे पास और भी अधिकारी हैं यहां पर शुगर मिलके उनको कोराना से रिलेटिड जानकार उप्रब्द कराई जाती है और क्या उपाए उनको बताए जा रहे हैं उनको जो है एक सोचल डिसेंसी मेंटेन करने की हमेशा उनको सला दी जाती है उनको सेनिटाइज करने के बाद ही हम कोई भी कारे करते हैं तो आप λोग डाउन करेंगे लोग डाऊन का समर्थन करेंगे लोग डाउन के अगर बढ़ता है तो आप देख सकते हैं हमारी बात हुई है कि लोगडाउन का भी समर्थन करेंगे और गन्ना से रिलेटिड जो पेमेंट है वो भी किसानों के खातों में बिजवाने के लिए पूरे प्रितन किये जा रहे हैं चेक प्रवाइड करा रहे हैं और बैंक को भी स्पेशल टाइम दिया जा रहा है अधिकारियों के अनुसार कि वह चेक वहां जमा हो सके और पेमेंट गन्ने में जा सके अभी पब्लिक एश्या की टीम है देवंत शुगर मिल में यहां के उपाद्यक्ष है दिनानात मिश्र ज और अब हम इनसे बातचीत करेंगे लोगडाउन को लेकर कैसे काम चल रहा है लोगडाउन को शुगर मिल कैसे कारिय कर रही है किसानों को लेकर यहां पर जो गन्ना आ रहा है पहले कितने किसान आते थे और अब क्या इस्थिती है लोगडाउन को लेकर जानना चाहेगी कि जब चल रहा है तो ऐसे में जो गन्ने के पहले टेक्टटोली आती थी और आपकी संख्या में क्या फर्क है और उनके लिए कोरोना को लेकर क्या-क्या उपाए हम लोग कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपके जागरुकता के लिए हम आपको अउगत कराना चाहेंगे कि गन्ने की पिराई हमारी उतनी हो रही है जो हमारी छमता है उसका हम लोगों ने बड़ा fine tuning किया है दो बड़ी important चीज होती है हमारी operation research के होते हैं waiting lines होती और sequencing होती है हम लोग गन्ने का indent इस तरह कर रहे हैं बड़ा fine tune कर रहे हैं कि हमारे वहां गन्ने की पिराई में कोई भी वो न हो का व्योधान और हमारे किसानों की जो distancing है हर किसान को आग्रह किया गया है को अपने बगगी पर बैठे रहे हैं अपने ट्रॉली बैठ रहे हैं अपने ट्रॉलाप बैठ रहे हैं और जब गन्ने की पिराई करने के लिए के अंदर जाएं, तो अपने बुग्गी जाएं, केवल वहां पर जब अनलोड करें, तब ही उतरें, तो सोसल डिस्टेंसिंग तो जो सोसलच बात करते हैं कि चुक् 기 अंदर ब guaranteed को सब्सक्राइब। पाच्चियों से पहले गन्ना ले आता था अब उनकी हम लोग मेसेज भेज देते हैं और वो मेसेज को दिखा करके किसी को चूना नहीं है इसके बावजूद भी उनके सेनिटाइज़ेशन के लिए हम लोग साबुन रखे हुएं डिट उला देते हैं और बेवस्तित रूप से उनका सेनिटाइज करते हैं और तब किसान को अंदर जाने देते हैं अंदर जाने के बाद बहुत कम समय में गन्ना जो है वो अनलोड कर देते हैं अनलोड करने के बाद वो चले जाते हैं और हर किसान को यह request किया गया है कि किरिपया आप लोग अपने भूगिस न उतर हैं और हाथ न मिलावें और आपस की दूरी जो है दूरी बनाक रखें और केवल ऐसी epidemic है बहुत हाई है उसको तो देखने में प्रभावित नहीं कर पाएगा लेकिन इलिक कोई low immunity का है तूस आदमें को सब्सक्राइब यह सब चीजे educate करते हैं अब बात रही कोदोग चलाने के लिए जो हमारे श्रमिक शंग है हमारे श्रमिक बचारे बड़े discipline है कोई आदमी बाहर नहीं जा रहा है और केवल नियत समय से चुकि सरकार की बेवस्ता होई है कि सब्जी औफल हमारे पास आ जाता है तो सब्जी औफल और लोगों ने अपना जो है या तो पैक करा के सामान यहां सप्लाई हो जाता है या कोई निस्चिट टाइम कर लेते हैं उस स हमें जा गर के बिना किसी के किसी ब्योधान के करते हैं जहां तक वरकर है वरकर का हम लोग थर्मल स्कैनिंग करते हैं उनको सनिटाइज करते हैं फिर भी गलप्स देते हैं और उसके बाद जो है उनको और भी जितने भी जैसे हेलमेट्स हैं अंदर हेलमेट प्रयोग करते ह हैं और शूष का प्रयोग करने करते हैं क्योंकि इंडस्ट्री है और इंडस्ट्री में चलाने के लिए कोई छोटे-मोटे कार ही होते हैं तब भी हमारे जो स्रमिक गोश है यह चुबाचोथ की विमारी रही है क्रिपया इस प्रिपया दूरी बनारades की गन्ने का पेमेट आज भी हम कर रहे हैं पहले तो हमारा अठारह ताक था आठारह फर croplari तक आज के पेमेंट के बाद 25 फर формुंज तक हमारे कापके अगला पेमेंट जो होगा फरवरी पार करके हम लोग मार्च में चले जाएंगा चूंकि आप जैसा सभी को विदित हैं सारे लोग पड़े लिखे लोग हैं चूंकि इस लोग डाउन में चीनी का बिक्रे बिल्कुल नहीं हुआ चीनी का बिक्रे इसलिए नहीं हुआ सारे हैं और अपने छोटे से संसादन से चाय वगारा पी करके ही काम चला रहा है अब जो एक बहुत बड़ा बजार था मिठाई का चौकलेट का और चाय पती का होटलों का था तो उसमें चीनी का जो कंजम्शन होता था इसमें जो आकलन है पर्टिकुलर यूपी का जो नुक्स पहला है कम सकम 10-15 लाख टन चीनी जो है जो कंजीम होती और ओर मार्केट में बिख के जाती और गन्ना वो पैसा से ही गन्ना मुल्ल दिया जाती है इसलिए थोड़ी सी लोग डाउन से हम लोग डाउन से हम लोग को पेमेंट में थोड़ी दिक्कत आ रही है और चीनी का होड़ी स्पॉट में भी है तो अगर लोग डाउन बढ़ता है तो मिल मजदूर दीवस भी है दोनों चीजे पूछना चाहिए तो अपने शर्मिगों को और उनको आगे भी लोग डाउन के लिए हेल्प करेगा समर्थन करेगा कि लोग डाउन रहे क्या परदान मंत्री जो इससे बाहर रखा है हमारे शुगर इंडस्टी के जो भी हमारे करमचारी है उनको प्रसासन के द्वारा आने जाने की सुविदा है जैसे किसानों को खेत कटाई के लिए लेवर का है वो सोसल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए है तो हम लोग भी चुकि हमारे लोग एकवार cup 이제 के लिए उनके वंगल करते हैं तो हमारी बाद का अच्छर से उनके पालन करते हैं और हम लोग जितना उनको कहते हैं उस से ज्यादा भी वो कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि वो ईलाइटेंड लोग हैं जागरूक लोग और जागरूकता में उनके पकपक य Kanady रह और इनके बात का समान भी लोग करते हैं और काफी हमारा जागरूग परीवार काफी परीवार रही है और काफी अनुशाशी तब नीस नहीं है बाहर निकलता है तो बहुत ही और प्रत्यासित को इसी बात आ जाती है तो चाहे एंबुलेंस से जाएगा यदि बीमार है और नहीं हो तो अपने कोई नियमावली तेंक किया है सामान उसके घर आ जाएगा या वो अपना किसे ब्योस्ता से मंगा लेगा तो कोशी समारी यही हो रही है और किसी अब हमने बात की वाई शेयर में दिनानात मिश्री जी से गन्ने की पेमेंट को लेकर बात हुई है बात शुगर मिल का भी कहना है कि गन्ने की पेमेंट यदि चीनी का उठान होता है तो ही गन्ने की पेमेंट आपाती है चुकि बहुत बड़ा परदेश है उत्तर परदेश और चीनी का उठान बाहर जो बड़े परतिष्ठान हैं चाई की दुकान हैं होटल्स हैं रेस्टोरेंट्स हैं जहां चीनी का बहुत ज्यादा यूज है वो बंद हैं लेकिन ऐसे में भी ये लोग पूरा जीतोड से कोशि को शर्मिकों को जगा जगा बार बार जागरुक किया जाता है कोराना से बचने के लिए और हर तरीके से सुईधाओं के लिए उदर बीजेपी के जिला अध्यक्ष महंदर सेनी ने बताया कि कैसे कर रहे हैं वो लोगडाउन और कोरोना के प्रति लोगों को जागरुक और अभी पब्लिकेशागी टीम पोची है भारते जंता पाटी के जिला ध्यक्ष महंदर सेनी जी के यहां यहां इनसे बात करेंगे हम लोगडाउन को ले कर कि क्या लोगडाउन को ले कर अध्यक जी देबंद अक्षेतरों मेंगे में आप कैसे लोगों को जागरुक कर रहे है आपके कार्य करता किस परकार अपने अपने क्षेत्रों में लगे हुए हैं आप चाहें तो मास्क दिनी चाहिए ये वेस्विक महमारी कोरोना से पूरे दुनिया के साथ साथ हमारा जन्पत भी पीडित है और देवबंद में जैसे संकरमित मरीजों की संख्या बहुत तेजी के साथ बढ़ी आज की तारिक में 92,92 पेसेंट पॉजिटिव पेसेंट देवबंद से मिले हैं अब दक के उसे एक माहोल भय का माहोल तो हमारे छेत्र में है मगर सभी से ये निविदन किया गया है कि इससे डरना नहीं कोरणा से डरना नहीं केवल सतर करेना है और सायम के साथ हम आपस में सोसल डिस्टेंस का ध्यान रखते हैं अपने घरों में रहे हैं इस तरह की हमारे कारिकरताओं के द्वारा एक जागरूपता पैदा की जैसे कि आज मजदूर दीवस भी है और जो मजदूर बाहरी अक्षेत्रों से जैसे पंजाब है लोध्याना है इस साइड से वहाँ पर उनको राशन की या वहाँ के जो फैक्ट्रियाज हैं उनके मालिकों के थ्रू जो वहाँ पर कारियाश है उनको वो फैसिलिटीज उपलब्द नहीं हो पा रहे है तो वो अपने अक्षेत्रों की और प्लान करने तो आपकी सरकार ने या हमारे जो मजदूर सडकों पर आगे थे उन सब को बसों के द्वारा उनके अपने अपने जन्पदों में पहुचाया है इसी तरह कल्च से फिर एक योजना बनी हैं सभी प्रदेशों की सरकारों से संपर्क करके उन्हें तैयार रहने के लिए कहा गया है और वहां जो हमारे उत्तर प्र यहां रखें और तुरां तुर्न मजदूरों को उनके जन्पदमें पहुचाया जाने के वरिस्ताब की जा रही है अभी देवन में होट स्पोट है मेरे खाल से और काफी सारे कोरोनर के पेशेंट भी हैं मरीज भी हैं जो मिल रहे हैं टेस्ट कितुरू और कुछ टेस्ट भी आने बागी रहते हैं तो तीन महीं तक जैसे की लॉकडाउन है और आज एक महीं हो चुका है कल का दिन बीच में हैं तो आगे क्या संभावनाएं कि लोगों बढ़ना चाहिए ऐसे एक शेत्र पर बढ़ेगा लोकडाउन बढ़ेगा तो क्या आपका समर्थन रहेगा देखिए यह मानिये यह सश्वी प्रधान मंतरी नरेंजी मोदी ने उचित समय पर सही निर्णे पूरे भारत के अंदर लोकडाउन का सही निर्णे लेकर आज हम और अन्य देशों से दुनिया के सभी देशों से बहुत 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 इस्तिति में हमारे हैं मोद का आखड बढ़ने का आगड़ा कम है और ये केवल और केवल लोकडाउन के कारण और जनता में आई जागरुता के कारण है और रही बात यहाँ देवबंद और जनता सारणपुर की मैं तो इसी पक्स में हूँ हमारी सरकार भी मैं श्यम तो इसी पक्स में हूँ के लोकडाउन अगर ख जो लगबग अपना जैसे तैसे करके स्कूल का गुजारा चलता है तो उसके लिए क्या रहेगी विवावकर से फीस के लिए स्कूलों से क्या पील रहेगी फीस कब लें कैसे लें अभी तक तो यही रहा है आज भी अपने समचार पत्रों में देखा होगा हमारे जो इस्पट्रब स्कूल यह भी ऐसे है रामें जी उन्होंने भी एक अपील की है सभी स्कूलों से कि हम जैसे कुछ स्कूलों ने तीन महीने की फीज पब्लिक के लिए माफ कर दी उन्होंने सभी स्कूलों से अपील की है कि सभी इस तीन महीने की फीज को माफ करने और हमारे जिलादिकारी महोदे ने भी अदेश जारी किया है कि तीन महीने की फीज़ जैसे कि एड़्वांस में लेतेते थे स्कूल वो एड़्वांस में लेने के लिए विलकुछ सक्टी से मना कर दद गाविशू भीज़ोगा उसे जुलाई से बल देगा प्रतिय जनता पार्टी के प्रते एक कार्यकरता से केवल ये आवान है कि वो जिस बूत पर वो स्यम रहते हैं केवल उस बूत की जिम्मेदारी लेने उस बूत पर कोई भूका ना रहे वहीं उसी बूत के संपन्न लोगों से सहयोग लेकर जो कमजोर व्यक्ति हैं या जो भूका लगता है कि जिनके पास रासन नहीं है उन्हें रासन विद्रित कर दें और सोसल डिस्टेंस का ध्यान रखें कहीं भी इधर उदर घूमने की बजाए केवल और केवल हम अमारे कारकरताब केवल अपने अपने बूत का जिम्मेदारी ल लोगों को भेज कर जागरुक किया जा रहा है लेकिन फिर भी कुछ कहीं जगा पर पत्थर बाजी हो रही है कहीं पर कुछ हो रहा है इनको नुक्सान पहुंचाने के लिए तो क्या पील करने चाहेंगे जो लोग पत्थर बाजी करने उनसे इस वैस्विक महमारी के समय पर डॉक्तर सबसे पहले मोर्चे पर उससे संगर्श कर रहे हैं उनके साथ मार्पीट करना या अपमानित करना यह बहुत बड़ा अपराद है और जिसकी बहुत पहले से जरुरत भी महसूस की जाती रही वो मानिय नरेंजी मोधी ने उसे कानून का रूप दिया है उसके र्वी हούμε डक्टर होने के ऺश्यत से और कुरे देश की और से उस के लिए साधवाध देना चाहता हूँ तुछी बाद हमारे उसके बाद हमारे पुलिस परसासन हैं परसासनिक अधिकारी हैं और पत्रकार बन्दु हैं चायकार मित्र हैं उस सब लोग इस वैस्विक मामारी के समय पर इसकी बारिक से बारिक जानकारी को जनता तक पहुचा रहे हैं और जागरुपता पैदा कर रहे हैं अपमाहों से बचाने के मेहंदर सैनी जी से उन्होंने लोग डाउन को लेकर या अपने कारिकर्ताओं से अपील की कैसे अपने बूत पर या जहांकि वो जन पर तिनीदी हैं वहां पर जाकर अपने-पने लोगों को जाग रुप करें कोरोना से बचने के लिए लोग डाउन का पूर्ट्या समर्थन क स्कूल से रिलेटिड उन्यों किस सरकार कंगे फीज का सिस्टम या तो सरकार से उन तीन के संहीं है और जो कर सकते हैं श्कूल उन्हसे पील की जाए कि वो फीज देब kita hon Sn is a पब्लिक इशया से jee मंतरोड लोग से कैसे करें बचा देखें इस बच्ची के संदेश और अडिए नाड में देख रॉष्य आप्सष, इस हम भी सेटी फॉर्सौ में आप rocky क्यों यहां गुंद प्रिख्य यह कै टिद्ट आइसर। लोई मास एक से हो ननी सी पुशी मूली सी हसी फूलों की बाहे बूल गए जब देश ने दी बाज हमें उगाई की राहे बूल गए सुखोई नहीं करी रातों से हमीं दूशी दिन आएगी जब देखेंगे अवाद तुझे तेरी मिर्ती में मिल जावा खुल बर्टे में खिल जावा बशिक्टरी पीजिया यादू जैंके फकार और डाक्टर उधर बुलन शेहर में कोरोना जंग में मुश्टाइद पुलिस कर्मियों को कैसे बचना चाहिए कोरोना से इसके दिये गए निर्देश इसके लिए हम लोगों ने बहुत ही प्रभावसाली तरीके से पहली कोशिश तो यह की है कि जो ज्यादा गंभी रस्थल है जहां पर पाच्टू केसेद होने की संभावना है या जिन इलाकों में पाए गए हैं जो होट स्पाट के रूप में चिन्दित हैं वहां पर हमने सारे कर्विचारियों को उन्हीं को लगाया है जो 55 यर से कम उम्र गए हैं इसके साथ ही उन सभी को सेनिटाइजर मास्क और पीपी किट भी उपलब्द कराया गया है कि अगर कहीं आवश्यक्ता नुसार जाने की आवश्यक्ता पड़ती है इसे संभेदन सील अस्थल पे जहां पाश्ट्यू होने की संभावनाएं हैं तो वो जो है पीपी किट में जाए और लगातार अपने हाथ को साबून से साफ करते रहें सेनिटाइजर्स का इस्तेमाल करें मास्क का इस्तेमाल करें इसके साथ ही हमने सारे थानों को लगभब दोदो की संख्या में स्कैनर दे रखे हैं जिनकी मदद से सारे सिपाहियों की प्रदिन स्कैनिंग की जाती है कि अगर किसी में कोई लक्षन मिलते हैं तो ततकाल दाक्टर से सलाह लिया जाता है फिलाहाल सवभागे से अब तक हमारे जल्पद में पुलिस का कोई भी कर्मिशारी कोरोना से संक्रमित नहीं पाया गया है लेकिन हम लोग अनुबरत लगातार प्रयास सील हैं और पुलिस लाइन में प्रदिन थर्मल स्कैनिंग की जा रही है थानों पे थर्मल स्कैनिंग की जा रही है नाका आज पे जो फोर्स लगाया गया है उसको भी मास्का और सेल्टाइजर्स की वेवस्था कराई गयी है साथ ही स्कैनर्स की मदद से उनका भी परिक्षन परदिन किया जा रही है देखे जो तात जानकारी है उसमें तिरपन लोग पाश्टू पाए गए हैं पुरे जनपद में जिसमें एक किटर दिल्ली में हो गई थी और इन्वे से 11 पूरी तरह से ठीक गई हो चुक है रुख करते हैं चंडीगड की तरफ चंडीगड के बापुधाम में मिले कोरोना के 12 नए पेशन पहुची हमारी कोरोना वॉर्योस की टीम वहीं चंडीगड की साई सेवा समिती ने लगाया रक्त शिविर चंडीगड में श्री साई सेवा सीमित की ओर से लगाये गई रक्त शिविर में चंडीगड पुलिस के जवान वह अन्य लोग रक्त करते हुए नजर आए इस मौके पर चंडीगड के मेर रजवाला मलिक, SSP निलामबरी, जगदाले और भी अन्य लोग भी रक्त दान करते हुए नजर आए दिखे साऔफजा सीमित करते साप्न में अन्य बग्त दान काइच के बिरे रखुशा से लहा है यह अन्य कज्शा प्रवां प्रफषाइड करते हैं जो कि अजय को अजय को आई बागल कि अजय को अजय को आई है कर दो कि अधि यह और अधिम्हां प्रापव कर दो अदिया चाहिए घ्लीक तालियानाश भी स्वाले से स्वालें सुंध्वाल बिक आपने शोड़ methodology है ही जबरी को अधिया है सब्सक्राइब में आयं कि इंडिपन केट्वाइब इधर फगबाड़ा में लोगों ने की टिक टॉक पर शराब की माम जिसको लेके मचा बवाल और अधिकारी पर पड़ा दबाओ पाइसाब सरकार क्या रिया भी अपने परांदे अंदर बेठो तुसी बार वेड़े चनिको के बेठेया तो तड़ी प्रावलम है कि यार अपना काम करो में नू तांग ना कर वो पाइसाब जेको ताड़ा दोख है का संगोसो वासी ताड़ा दोखा हाला करना दी कोशिश कर यहार मैं क्या ना कवर तु चल जाए तो अपने काम कर वो पाइसाब तुछ अपना मसला दसो के सिताहीं हल गराए कि करेंगा मसला हाला पक्का पका तरह मसला हल गराए कि तचींग पका अले तो तेरी प्रावलम है यारा खाली होगी मनु पार्किश पाइसाब फोन दोखते देना खत्म हो गए पंजाब सरकार ने कि लेके तरह सेंटर सरकार नुपे इतिया सेंटर सरकार ने मोर लवनिया ते मंजूरी दे देनिया ते पंजाब शराब भी खुल हो जड़निया तुख बर दिन भीतर भया तब सुक आयो ए रंग जीवन में अगली गल सुनी है ओके लिए सेंटर सरकार ने ठेकिया दी मंजूरी राब्द कार्थी है करना सोशल मीडिया दे चलदा जाब जया या तेक्तो अडप वारी तेक्टो अडेकान को कुछ राब दे लेके ट्च्टोप नहीं हो दिवारे तो डखी के ने जात्वानूपत लगे सभारे किसे ने जी सी वीडियो के एक कानुगो और पटवारी ने कोई शिराम नू लाके टिक टॉक देखे वीडियो अनुपनी अप्लोड की ए मैं नू अज जे थे गलाया किसी गहरा मज़े पर एक साथी वीडियो कांफरेंस वान करके वह इत्वे आय वी थी कि उन्हान में मेंडल नी सकिया पर इस तुम बाद जीड़ा नहीं दो बजीड़ा टेम टेम यह उन्हान कर नहीं नुथ कुछ वीडियो के अपलोड करनाई में हो सिनेमा जता जावे जड़ा सरकारवनों लोकारों प्रितिती जा रही आते हैं यह उना का स्वास्त भी करांगे लोग जाग रूप हो चाना लोग उन लोकानों गुम्राह कारवाने जिवना ने पाई आते हैं अपना स्पस्थिक आम जो विजसे मान जो रहा है जो कि आते हैं जो रोडियो करना लोग जो सिरकारों परशासन पूरा मस्ताहद नाज़ा यह एक ड्यूटी तुराने जड़ा अधिकारी एक पार्का दे ज़िच मना रहे हैं सारभ जाने के साथ स्थान दे ज़िचा मना लेका की उना देवान दे तो चीस्जान सी एक शराफ बंदी नो लेके एक खुलन आ। लेके नो लिएकी नो लेके लिएक दोू तरह कामा है एक चाओ क्ता है। तो वही इस कोरोना और लॉगडाउन ने साधों को परशान करके रख दिया है कहीं पर उनको जा रहा है मारा तो कहीं हो रहा है उनका समान चोड़ी आएए देखते हैं फगवाड़ा की जीटी रोड़ पर इस्थित शिव मंदिर आश्रम शिरी गुरू देव दंदा त्रे विजे तेत राम में तीन नाका पोश्ट लुटेरों ने महन पर जानलेवा हमला कर दिया उससे हजारों रुपे की नगदी छीन कर मौके से फरार हो गए मामले की सूचना पुलिस को दे दी गई मौके पर पहुँची पुलिस जाच कर रही है लूट की वारदार संबंदी बाचित करते महन बुधवार को करीब साड़े दस बजे वह मंदिर में अपने कमरे में टीवी पर महाभारत का कारेकरम देख रहे थे कि उस दोरान तीन नाकाप पोश्यूवकों ने उनके कमरे का दरवाजा खोल कर तेजदार हत्यारों पर उन पर हमला कर दिया महनत ने बताया कि उक्त लुटेरों ने हत्यारों के बल से उनसे करीब 20,500 रुपे की नगदी छीन ली जो उन्होंने मंदिर में चल रही उसारी के लिए लेवर के लिए रखी थी महनत गिरी ने बताया कि लुटेरों ने उनकी कमरे में टीवी को भी फोड दिया मंदिर में लगे दानपत्र को तोड़ वहां से रुपे निकाल कर ले गए इस संबंदी पुलिस को सूचना दे दी गई मौके पर पहुची थाना सिटी पुलिस जाच करी लुटेरों द्वारा हत्यारों से किये गए हमले में महनत रामिश्वर रानंद गिरी के चोटे भी लगी है दूसरी चोरी हुश्यारपूर रोड पर एक मीट की दुकान को निशाना बना कर कीमती समान पर हाथ साफ कर ले गए दोनों मामलों की पुलिस जाच कर रही है अधे उनना बना खर्चा तो भी किती है उनना मैंज़न नहीं उनने तो मुझाले आज़े गए दासी आरप रहा है उननों 8 जाटी आरप रहा है असे उनना केसरी शुट काता है अननों दूसरी में देड़े गए सब उनना को केंदे है थे आर और गएरा भी सी अनना केसरी में दाथ तर्णी चाप को टाइब काता है उननना को ना मैंज़ने बनादी केसरी शाटी में जाटी कर देड़ा रहा है मोव जबत आरप रहा है कोई लगे देड़े? तरह करते हैं बागपत की तरफ जहां शिक्षकों को मार्च अप्रेल का वेता ना मिलने पर क्या कहा शिक्षक चंग के जिला प्रभारी ने आई देखते हैं मार्च अपका प्रेशा क्या है मैं नाम जितनकुमार्थ ओमर्ण मैं वीरिशमार्क इंटरकॉल्ज बड़ोत में नागट सास्थ प्रवक्ता हूं तथा माध्यमिक शिक्षक संग का जिला परबारी हैं बागपत आपकी क्या समस्या है मेरी समस्या यह है अजितनास जैन इंट सेरकाली शेरपूर लुआर जन्दपद भागपत के सिख्षकों को मार्च और पैल माह का वेटन मुक्तान नहीं किया गया मार्च का वेटन मुक्तान नहीं होने पर मैंने इसकी सिकात सेम कोटल पर डाली थी जिसकी संख्षा है सिकात से क्या है चार सो एक सो उन्तारिस दो आजार उन्तिस चोविस पंदा चार दो आजार बीच में मनने यह सिकात तरज कराई थी इस सिकात पर सेम कोटल से अपर प्रमुक्षची माध्यामिक को सिकात का निस्तान इतु अधिकर्ट किया गा था लेकिन और ने जो है सिकात निस्तान के आदेश दिती लेकिन आज 30 अपरेल मैना से मत होगा आज तक मार्च का वितन भी नहीं हुटान हुआ कारण अरितनाथ जैन इंटर कालिज शेफुर लुवारा के प्रदानाचारिय श्री राम्मोहन मर्दबाज जो साथ तक स्कुन लेंगे अनुपस्तित अवेज तरीके से चिक्षिकर्टी नुप्ति कर दी बगएर डेयस का वितन किये डेयस का पैसा हड़ाप गया आधी अनेक आरोप लगाते विए परबंद समीती ने उनका जन्वरी फरवरी 2020 का वितन लोप रखाया इस प्रक्रण की जाच कि दिए डियाइड उमदेद दोर इन सरस्थों की समीती बनाई गई थी एडियम के माध्यम से भी नायव तैसिलार बरोदु को इसकी जाच के लिए अधिकर्ट किया था दोनों समीतियों दोरा जाच की गई जाच में आरोप तही पाए गई फिर भी डियाइड वोद्दे प्राजनितिक दबाव में आकर आम माँ का वेतन बुठ्वि नहीं किया जगकी चन्पत्य सभी सिक्षको अपरेल माँ के वेतनी जारी है एक मैई तक अपरेल माँ का वेतन सेबको में जाएक quedna सर्थे ने झाला पास नहीं किया इस संदर्ड में मैंने मैंने आज दियास के वार्ट- MAR Mosault पहेंद दी आवशक्ता पड़ी तो मैं मुल्यांकन कार्य का वायसकार भी करूआ मुल्यांकन कार्य जैसे के संभावना है पास मईसे शुरूरो होना होने जा रहा है जिसके संदर में आज टीवी पर उप्स शेम दिनेस्थर्मा माद्यमिक समंत्री का ब्यान आया हुआ है चाहोगे देश में लोकडावन चल रहा है इसके बारे में आपको संदेश देना चाहोगे लोकडावन प्रक्रिया चाहिए गैप होने लेकिन इसके साथ को रोपने के लिए देश विदेश की रोचक खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हाँ हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथी लिंक्डेन, फेस्बुक और टुटेर पर हमको फॉलो, शेर और पोस्ट जरूर करें